Guys, welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं सतीश और आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे हमारा नेक्स्ट टॉपिक, यानी कि टॉपिक सेकंड। और टॉपिक सेकंड में हम लोग बात करने वाले हैं social stratification के बारे में। हम लोगों ने टॉपिक वन में सोसाइटी, कम्युनिटी, एसोसिएशन बहुत अच्छे से पढ़ा, उनकी सभी चीज़ें कवर करी और विद एमसीक्यूज एंड टेस्ट हमने उसको कंप्लीट करा और मुझे उम्मीद है आपको सारा समझ आया होगा। ओके, सो आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं टॉपिक सेकंड टॉपिक, और सेकंड टॉपिक में हम लोग social stratification पढ़ेंगे। करने से पहले आप सबके लिए इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन, वेल नोटिफिकेशन ये है कि हमारा फीमेल सुपरवाइजर कोर्स के ऊपर जो ऑफर चल रहा है ट्रिपल नाइन का, वो सिर्फ और सिर्फ आज और कल के लिए ही वैलिड है। मतलब कि थर्टीथ एंड थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक ही वो वैलिड है। उसके बाद हमारे जो कोर्स का प्राइस है वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा। तो जितने बच्चों ने अभी तक ज्वाइन नहीं करा तो आज या कल आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं सिर्फ ट्रिपल नाइन पे करके। ओके, इस कोर्स में आपको हम लोग कंप्लीट जो वीडियो कोर्स है वो कंप्लीट करेंगे within two and half months, and उसके बाद इस कोर्स में आपको complete notes, MCQs, okay, with MCQs PDFs, okay, ये सब चीजें प्रोवाइड की जाएगी। एंड साथ में आप लोगों को कंप्लीट टेस्ट सीरीज इस कोर्स में प्रोवाइड करी जाएगी। और मैं पर्सनली आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन गारंटी देता हूं इस कोर्स में, क्योंकि कोर्स को हम लोगों ने इस तरह से डिजाइन करा है ताकि आप लोगों का एक तो पूरा complete course plus revision and practice साथ साथ हो जाए, सो that कि एट the end selection जो है वो आपकी हो। क्लियर है? तो जिन बच्चों ने अभी तक ज्वाइन नहीं करा, ज्वाइन करने के लिए आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा WhatsApp number seven double zero six double three two seven two four, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। मैसेज में आपको सिंपल लिखना है सुपरवाइजर कोर्स। क्या लिखना है? Supervisor course. आपको कोई हेलो हाई नहीं लिखना, डायरेक्ट सुपरवाइजर कोर्स लिखना है। जैसे आप सुपरवाइजर कोर्स लिखोगे मेरे इस व्हाट्सअप नंबर पे आपको सारी डिटेल जो है वो प्रोवाइड कर दी जाएगी। अगेन I am repeating कि इस फीमेल सुपरवाइजर के ऊपर जो ऑफर है वो सिर्फ आज और कल तक ही वैलिड है। फर्स्ट जनवरी से इसका प्राइस ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो जाएगा। ऑलराइट, चलिए social stratification के बारे में आप सभी लोग जानते हैं, बिलीव मी, चाहे आप साइंस के हो, कॉमर्स के हो, चाहे आप किसी भी स्ट्रीम के हो, you know everything about the social stratification. But the thing is कि इसको आ, अब बेसिकली सोशियोलॉजिस्ट ने किस तरह से एक्सप्लेन करा है वो हमें सिर्फ उनकी भाषा में समझना है बस। ओके, और नेक्स्ट मेरा काम शुरू होता है कि इस पूरे के पूरे प्रोसेस को, पूरे के पूरे सिस्टम को किस तरह से आपको इजी वे में एक्सप्लेन करना है वो मेरी जिम्मेदारी है। और यकीन मानिए मैं जो भी चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा आपको हर एक चीज़ क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। क्लियर है? तो social stratification बेसिकली क्या होता है थोड़ा सा बता देता हूं, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट बढ़ते हैं। सोशल का मतलब जो है आप सभी को पता है ये किसका सिनोनिम है, it's synonym of society. Social word is सोसाइटी वर्ड से बना हुआ है, ठीक है। जब भी हम कभी वर्ड सोशल यूज करेंगे समझ लेना बात सोसाइटी की कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर है। अब social stratification मतलब सोसाइटी में जो स्ट्रेटिफिकेशन है, अब बात करते हैं ये स्ट्रेटिफिकेशन क्या होता है। जो स्ट्रेटिफिकेशन वर्ड है ना, स्ट्रेटिफिकेशन वर्ड लिया गया है किस वर्ड से, वर्ड स्ट्रेटा से। अब स्ट्रेटा का क्या मतलब होता है? स्ट्रेटा का मतलब होता है लेयर, परतें, ठीक है। जैसे आप लोगों की रॉक में परतें होती हैं, जैसे सॉइल में टाइप्स होती है, इसी तरह से इसी तरह से सोसाइटी में भी डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट हायरार्की होती है on the basis of position, on the basis of ranking, on the basis of caste. तो वही चीजें हम लोग पढ़ने वाले हैं। चलिए अगेन मैं आपको बता देता हूं कि हमारी सोसाइटी में जो डिफरेंट जो भी आ, मतलब लेयर्स बनी हुई हैं, ठीक है, लेयर्स बनी हुई हैं, जैसे for example rich, poor, superior, inferior, ठीक है। देन उसके बाद हम लोग थोड़ा सा आ, और देखें तो जिस तरह से मतलब डिफरेंसेस रहते हैं सोसाइटी में, उन सभी चीजों को बोला जाता है स्ट्रेटिफिकेशन। तो वही सारी चीजें हम लोग इस पर्टिकुलर टॉपिक जिसका नाम है social stratification में पढ़ेंगे। अब मुझे उम्मीद है कि इस वर्ड का आपको Meaning पता लग गया। अब मैं आपको कोई भी चीज बताऊंगा वो आपको क्रिस्टल क्लियर समझ आएगी। देखो अब social stratification जो है उसे हम लोग इस पर्टिकुलर सेकंड टॉपिक में हम लोग इस किसके साथ रिलेट करके पढ़ेंगे। देखो हमारी सोसाइटी जो है ऑब्वियसली कास्ट और क्लास के ऊपर बेस्ड है, ठीक है, कास्ट और क्लास के ऊपर बेस्ड है। तो अब कास्ट जो है वो सोशली पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब अगर हम सोसाइटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो चीजें जो हैं वो कास्ट, मतलब कास्ट के बेसिस पे सोसाइटी डिवाइड है। वहीं पे अगर हम वेल्थ की नजर से देखें, मनी की नजर से देखें, पावर की नजर से देखें, तो वहां पे क्या आता है, वहां पे सोसाइटी क्लास के बेसिस पे डिवाइड है। जैसे higher class, lower class, middle class, समझ आई। अब ये higher class, lower class, middle class जो होती है ना, ये किस बेसिस पे होती है, ये वेल्थ के बेसिस पे होती है। और ये जो कास्ट होती है ना, ये हमारी सोसाइटी में आप सभी को पता है, जैसे वो एंशिएंट थ्योरीज में आपने पढ़ा होगा कि चार वर्णास होते थे, जिसमें ब्राह्मण, शूद्रास, वैश्यास, ओके, तो यही क्षत्रियास, ये चार वर्णास के बेसिस पे जो कास्ट सिस्टम बना, तो वो हमारी सोसाइटी में आज भी चलता हुआ आ रहा है। तो कास्ट सिस्टम तो वो हो गया जो हम पढ़ेंगे इसमें, और साथ में क्लास सिस्टम जो वेल्थ के ऊपर, मनी के ऊपर, आप लोगों की आ, मतलब पोजीशन के ऊपर, स्टेटस के ऊपर जो चीज़ डिपेंड करती है, जैसे higher class, lower class, middle class, वो सारी चीज़ें पढ़ेंगे। तो इन शॉर्ट मैंने अभी तक आपको सिंपल वर्ड में क्या बताया, सुनिए। मैंने आपको बताया कि हम लोग टॉपिक सेकंड में पढ़ने वाले हैं social stratification. Social stratification का मतलब होता है सोसाइटी में जो डिवीजन, इनइक्वालिटी जो है, जो लोग डिवाइडेड है on the basis of Rich poor, superior inferior, ठीक है। अब सुपीरियर इंफीरियर मतलब पता क्या है इसका, जैसे रैंकिंग के बेसिस पे होता है ना, कोई बंदा हायर रैंक पे है, कोई लोग लोअर रैंक पे है, तो वो सारे के सारे जो सोसाइटी जो डिवाइडेड है इन सभी पोर्शंस के ऊपर, इन सभी लेयर्स में, उसको बोला जाता है social stratification. और social stratification में हम लोग किन किन टाइप्स को पढ़ेंगे, हम लोग कास्ट को पढ़ेंगे पहला, देन उसके बाद हम लोग क्लास को पढ़ेंगे। इसके बाद बहुत सारी आती है, जैसे रेस हो गया, ठीक है, कलर हो गया, क्रीड हो गया, बल्कि हमें वो चीज़ें नहीं पढ़नी, हमारे सिलेबस में जो चीज़ें दी है हमें सिर्फ वही पढ़नी। और मुझे उम्मीद है कि जिस तरह से मैं आपको पढ़ाऊंगा आपको मजा आएगा, ठीक है। एक चीज़ मुझे आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करनी है भाई, जितने भी हमारे पेड स्टूडेंट हैं इन सबसे मुझे एक रिक्वेस्ट करनी है भाई। रिक्वेस्ट ये है हाथ जोड़ के आप लोगों से कि आप लोगों को अगर कोई भी डाउट आता है तो शाम को सात से लेकर आठ बजे के बीच में आप मुझे मैसेज करो या मुझे कॉल करो। कोशिश करना मैसेज ही करने की, मैसेज करो या कॉल करो, मैं आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। इस एक घंटे के लिए, इस एक घंटा जो होगा ये आपका डाउट वाली क्लास होगी, ठीक है। और इसमें आप जो भी मुझे पूछना पूछ सकते हो, लेकिन इससे ना पहले ना बाद में। I swear, कसम खा के कहता हूँ, आप लोगों के ये जो डेली के जो मुझे मतलब जिस टाइम आपका दिल करता है, आप रात के ग्यारह बजे मुझे सेंड कर रहे हो, मॉर्निंग सुबह सुबह मुझे सेंड कर रहे हो, तो इसकी वजह से मेरी प्रोडक्टिविटी में बहुत दिक्कत आ रही है, क्योंकि मैं कुछ काम कर रहा होता हूँ, आपका मैसेज आ जाता है, मैं मेरा सारा ध्यान उसमें चला जाता है, ठीक है। मुझे अभी तो हमने सिर्फ शुरुआत करी है, I just want ये बहुत अच्छे से पूरा सिलेबस कवर करें और आप लोगों को करवाएं, तो मेरी प्रोडक्टिविटी में कोई प्रॉब्लम ना आए, इसलिए मैंने एक पर्टिकुलर एक घंटे का टाइम आपको दे दिया है। मैं इस एक घंटे में आप लोगों के साथ रहूंगा, आपको कोई भी दिक्कत आती है मैसेज करिए, कॉल करिए, मैं सॉल्व करूंगा। और दूसरी चीज, दूसरी चीज, आप लोग एक एक बार चीजों को पढ़ते हो और फिर आपको जो चीज पता नहीं चलती आप लोग मुझे आके मैसेज कर देते हो। भाई कम से कम अगर आपकी बैकग्राउंड सोशियोलॉजी नहीं है, कम से कम मेरा लेक्चर दो से तीन बार देखो, आपको सारी चीजें क्लियर समझ आ जाएंगी। मैंने सिंबॉलिक इंटरेक्शन में सबसे पहले ये बताया कि ये थ्योरी किसने दी है, साफ तौर पे मीड और कूले ने दी है। मुझे कल लोग मैसेज कर रहे हैं कि सर आपने ये नहीं बताया, मैं कहा यार वीडियो देखो यार प्लीज, ठीक है। तो इस तरह की चीजें मत करिए, मैंने ऑलरेडी हर एक चीज को आपके लेवल पे जाके आपको समझाया है और मुझे उम्मीद है कि आपको समझ वो आया है। लेकिन ये जो आप मतलब हर एक इंसान को पता है क्या होता है, बंदा खुद से मेहनत करना नहीं चाहता, उसको लगता है कि अगर कोई बंदा बैठा हुआ तो क्यों ना इसको बोलें यार चलो करो, और फिर अगर मतलब कुछ लेट हो जाए तो आप लोगों का, कुछ लोग इतने बदतमीज हैं मैं क्या बोलूं, ओके। तो इसीलिए मैंने ये एक घंटे का टाइम आप लोगों के लिए रखा है। अगर आपको कोई भी इशू आता है आप सात से आठ बजे के बीच में मुझे मैसेज करो, कॉल करो, मैं आपकी हर तरह की चीजें सॉल्व करूंगा। एक और चीज, एमसीक्यू जो मैंने आपको करवाए, मैंने एमसीक्यूज में आपको एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ाया, मैंने हर चीज को एक्सप्लेन करके बताया, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों कुछ लोगों को लगता मेरे ख्याल से सर ये हो, भाई आपके ख्याल से थोड़ी काम चलना है। अगर मैंने कोई चीज पढ़ाई है, उसमें एक्सप्लेनेशन दी है प्रॉपर तरीके से, आपका ख्याल मैटर नहीं करेगा। अब ये सोचो कि जो मैंने एक्सप्लेनेशन दी, जो उसका आंसर दिया, ये क्यों दिया है, आपको वो जानना है, आपको अपने ख्याल के हिसाब से काम नहीं करना है। ओके, देखो ये छोटी-छोटी चीजें हैं जो आप अगर खुद से करो, देखो मैं अगर आपको पैम्परिंग करूंगा ना इस चीज को लेके, तो कहीं ना कहीं मैं आपकी मतलब दिमाग को आप, आपको पैरालाइज कर रहा हूँ, ठीक है। आपको अगर कोई ब्रॉडर कंसेप्ट मेरा 3 बार वीडियो देखने के बाद समझ नहीं आता, उसके बाद मुझे कॉल करो, मैं आपको पूरा अच्छे से एक चीज बताऊंगा। लेकिन अगर आप एक बार सुन के चीजें आपके सामने हैं फिर भी आपको पता नहीं चला, आप इमीडिएटली मुझे मैसेज या कॉल करोगे तो फिर मैं रिस्पॉन्ड हो वो उसी हिसाब से करूंगा। अगर मैंने जो चीज पढ़ाई है वो मैंने फ्रंट पे पढ़ाई है और अगर आप उसी चीज का क्वेश्चन मुझे पुट कर रहे हो, मैं आंसर नहीं दूंगा, ठीक है। तो इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि डाउट क्लास जो है वो 7 से 8 बजे के बीच में होगी, ओके। और उसके बाद इसके बीच मतलब इससे ना पहले ना बाद में, इसी टाइम पे आप लोग मुझे जो भी डाउट है वो कर सकते हैं, सो that कि मैं भी अच्छे से यार आप लोगों का सिलेबस कवर करूं। आप लोगों के कम से कम डेढ़ सौ दो सौ टॉपिक है जो मुझे कवर करवाने हैं, प्लीज, ओके। क्यों मेरी जान लेने पे तुले हो, ओके। <laughs> चलिए अब बढ़ते हैं social stratification की तरफ, और मैं आप लोगों को ऑलरेडी इसका Meaning बता चुका हूँ। ये इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट थी जो मुझे करनी थी एंड I hope कि आप लोग समझ जाओगे। नेक्स्ट अब बात करते हैं कि social stratification जो टॉपिक है इसमें हम लोग क्या-क्या कवर करने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे Meaning की, फिर हम बात करेंगे social stratification का Definition की, फिर हम बात करेंगे फीचर्स की। अब थ्योरी जो है ना वो एंड में करेंगे, लास्ट में करेंगे, बीच में नहीं करेंगे, ठीक है। फीचर करने के बाद हम स्ट्रेटिफिकेशन के टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे, जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया, जो हमें एग्जाम के लिए पढ़ना है, ठीक है। कौन कौन से टाइप है, पहला तो कास्ट सिस्टम हो गया, फिर क्लास सिस्टम हो गया, ये दोनों टाइप्स हम पढ़ेंगे। और कास्ट सिस्टम में भी फर्दर हम लोग इसकी डेफिनेशंस, ठीक है, डेफिनेशंस, फिर उसका Meaning, फिर उसके टाइप्स, then उसकी थ्योरीज, ठीक है, थ्योरीज पढ़ेंगे। और फिर मतलब प्रॉपर तरीके से कास्ट और क्लास को भी अच्छे से पढ़ेंगे, ताकि कोई भी क्वेश्चन अगर social stratification में से आता है या कास्ट में से आता है या क्लास में से आता है, आप उसे इजीली मार्क कर सको। क्लियर है? आप उसे इजीली मार्क कर सको। और मुझे उम्मीद है कि मैं आप लोगों को जो भी चीजें पढ़ाऊंगा बस आप उसी चीज पे स्टिक रहोगे, आपको आगे पीछे जाने की जरूरत नहीं है। ओके, चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा social stratification का Meaning लगा लो या इंट्रोडक्शन लगा लो या कुछ भी लगा लो, ठीक है। और स्टार्ट करने से पहले आप सबको बता दूं कि ये जो भी चीजें मैंने लिखी हुई है इस पे आपको ध्यान देने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है सुनो, जैसे फॉर एग्जांपल आप लोग ये जो रिटर्न मटेरियल में देख रहे हो ना, इसको इस तरह से मत देखो कि इसी में से एग्जाम में आएगा, इस नजर से मत देखना भाई। क्यों? क्योंकि ये जो रिटर्न फॉर्म में चीजें लिखी हुई है ना, ये जो आप देख रहे हो, अगर आप 10 किताबें रखोगे, सोशल, social stratification का Meaning सेम होगा, लेकिन लिखने का तरीका अलग होगा। सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम होती है एक स्टूडेंट की, वो कंसेप्ट क्लियर करने से ज्यादा इंपॉर्टेंस लिखने पे और रिटर्न मटेरियल पे देता है। इसीलिए आप लोग बोलते हैं बुक है, पीडीएफ है। भाई बुक है और पीडीएफ है, एक ही बुक सेम कंसेप्ट के ऊपर कम से कम 10 से 12 ऑथर्स ने लिखी होती है और बिल्कुल अलग-अलग लैंग्वेज में। तो फिर आप क्या करोगे वहां पे? इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं कि अपना ध्यान मेरी, मेरी, मैं, मैं जो बोल रहा हूं उसके ऊपर दे, अपना ध्यान अपने कंसेप्ट को क्लियर करने पे दे, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक है, क्लियर है? अच्छा, एक और एग्जांपल देता हूं। ये जो रिटर्न मटेरियल दिया है ना, मैं क्यों बोल रहा हूं कि इसको इंपॉर्टेंस नहीं देना, क्योंकि जैसे फॉर एग्जांपल न्यूज़पेपर सुना, न्यूज़पेपर देखे है ना आप लोगों ने, उम्मीद करता हूं देखे होंगे। न्यूज़पेपर में अगर कोई इंसिडेंट आता है, होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मोदी जम्मू आ रहा है, तो जितने भी न्यूज वाले न्यूज़पेपर है सारे यही छापेंगे कि मोदी जम्मू आ रहा है, लेकिन लैंग्वेज देखना हर किसी की डिफरेंट होगी। आ गया मोदी जम्मू में, जम्मू में आ रहा है मोदी, मोदी ने जम्मू आने के लिए ये तारीख करी तय। अब मुझे एक चीज बताओ, ये जो रिटर्न फॉर्म में बात तो वही हो रही है ना कि मोदी जम्मू आ रहा है, लेकिन अगर आप किसी एक पर्टिकुलर चीज को बोलोगे कि यहीं से कुछ होगा, यहीं से एग्जाम में आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। इन शॉर्ट मेरा कहने का मतलब ये है कि you people will focus more on clearing your concept, not on PDFs and not on a written material, क्योंकि written material can be changes at different in different PDFs. Okay, चलिए, ओके, देखो मैं आपको एक चीज बता दूं, कंसेप्ट क्लियर करने से पहले I just want कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो बेचारे नए हैं जिनको नहीं पता, तो अगर मेरे चीजों को एक्सप्लेन करने से, अगर मेरी कुछ चीजें एक्सपीरियंस शेयर करने से आपको हेल्प होती है तो डेफिनेटली I will. Okay, तो देखो बहुत सारे ऐसे बोलेंगे कि यार आप बोलते बहुत हो कराते कम हो। अगर मैं जो चीजें बोल रहा हूँ ना वो अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बोल रहा हूँ। अगर कोई टीचर नहीं बोलता ना तो समझ लो वो रट्टा मार के आया घर से, ठीक है, वो वही चीजें जो आपको पढ़ा रहा है, बस वो ऑलरेडी 3 बार पीडीएफ खुद पढ़ के आया और वो बता, बता रहा है आपको। चलिए अब हम बात करते हैं social stratification की। ओके, Meaning social stratification का, stratification, social word and stratification. Social word मैंने आपको बता दिया, it's a society. Stratification मतलब जो सोसाइटी में जो इनइक्वालिटीज हैं, ठीक है, उनको बोला जाता है, ठीक है, डिफरेंट लेयर्स जो बनी हुई हैं सोसाइटी में, ओके, और वो जो लेयर्स है on the basis of that layers हमारी सोसाइटी में जो रिच, पुअर, सुपीरियर, इंफीरियर, ये जो डिविजन्स बनी हुई हैं इनको बोला जाता है स्ट्रेटिफिकेशन। तो मतलब इन शॉर्ट पूरी सोसाइटी में, पूरी सोसाइटी जो डिवाइडेड है डिफरेंट डिफरेंट, uh, फैक्टर्स के ऊपर, वो हम पढ़ेंगे social stratification के ऊपर। क्लियर है, समझ आई? अब चलिए, अब जो लिखा है बस इसको एक्सप्लेन करूंगा। इसमें एक्सप्लेन करने वाला कुछ बहुत बड़ी बात नहीं है भाई, एक ही क्वेश्चन आएगा, वो इस कंसेप्ट को समझने के बाद, समझाने के बाद मैं आपको बता दूंगा social stratification में किस तरह का कंसेप्ट जो है वो एग्जाम में पूछा जाता है। ओके, तो सबसे पहले क्या लिखा है कि इंडिविजुअल हुआ हो या सोसाइटी हो, वो हर जगह अलग-अलग होता है, ठीक है।
मतलब कोई भी एक ऐसा इंसान नहीं है जो बिल्कुल सेम हो। अगर अब आप लोग बोलोगे भाई जुड़वा लोग भी तो होते हैं, हमने सुना है दुनिया में सात लोग एक जैसे होते हैं। ओ भाई सुना सुनाया अलग होता है। अच्छा जुड़वा जो लोग होते हैं ना वो मान लिया कि जुड़वा होते हैं, लेकिन सोच में, कामकाज में, स्किल में, ठीक है, तो वही चीजें हम इसमें पढ़ेंगे। यहाँ पे हम लोग जो चीजें पढ़ेंगे social stratification में, that is not on the basis of physical appearance या बायोलॉजिकल डिफरेंसेस। हम लोग यहाँ पढ़ेंगे कि सोसाइटी में जो हायरार्की सिस्टम है, ठीक है, किस बेसिस पे, ये आप लोगों का वेल्थ रिलेटेड हो गया या पोजीशन रिलेटेड हो गया, उन चीजों के बारे में पढ़ेंगे। ओके, तो क्या लिखा है कि डिफरेंशिएशन जो होता है वो सेंट्रल फीचर होता है ह्यूमन सोसाइटी का। मतलब कोई भी डिफरेंशिएशन होता है, डिवीजन या, ठीक है। अब आप लोग ऐसे हो, कुछ लोग तो ऐसे वो कहते हैं इस इस वर्ड का Meaning नहीं बताया आपने, ठीक है। अब क्या लिखा है कि कोई भी सोसाइटी हो या कोई भी इंसान इंडिविजुअल हो, वो सभी एक दूसरे से डिफरेंट है, कोई सेम नहीं है, ठीक है। तो वही नो दो इंडिविजुअल कोई भी सिमिलर नहीं है, एक जैसे नहीं है। तो इसीलिए डाइवर्सिटी और जो इनइक्वालिटी है ना वो इनहेरेंट है सोसाइटी में। इनहेरेंट होता है जो स्टार्टिंग से ही साथ हो, ठीक है। जैसे इनहेरेंट मतलब पूर्वजों से लेकर, ऐसे हम लोग बोलते हैं ना कि ये इनहेरेंट है, इनमें कोई किसी इंसान को कोई निशान हो या कुछ ऐसा हो तो हम बोलते हैं इनहेरेंट है, मतलब इनको इनके वंश को स्टार्टिंग से है। तो ये वही चीज लिखी है कि डाइवर्सिटी और इनइक्वालिटी जो है वो इनहेरेंट है सोसाइटी में, मतलब जब से सोसाइटी स्टार्ट हुई तब से ये चीजें अवेल है, यहाँ पे प्रिवेल है। ओके, तो इसीलिए लिखा है कि ह्यूमन सोसाइटी जो है वो सॉरी वही ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इनइक्वालिटी डाइवर्सिटी जो है, इनइक्वालिटी एंड डाइवर्सिटी जो है वो इनहेरेंट है सोसाइटी में। नेक्स्ट ये है कि जितनी भी सोसाइटीज हैं वो क्या करते हैं, अपने मेंबर्स को अरेंज करते हैं, ठीक है, with respect to superior inferior, ठीक है, सुपीरियरिटी इंफीरियरिटी, मतलब सुपीरियर इंफीरियर के बेसिस पे, and quality the placement of individual in strata layer is called stratification, ठीक है। वही चीज मैंने आपको बताई कि जि, जितनी भी सोसाइटीज होती हैं उस सोसाइटीज में क्या होता है कि जितने भी मेंबर्स होते हैं उन लोगों को सुपीरियर इंफीरियर, ठीक है, रिच पुअर, हायर लोअर के बेसिस पे इंडिविजुअल्स को प्लेसमेंट किया जाता है, जिसे क्या बोलते हैं, जिसे बोलते हैं स्टार्टा। स्टार्टा का क्या मतलब होता है, मतलब होता है लेयर, और इसी चीज को क्या बोला जाता है, social stratification. और ऑलरेडी मैं ये एक्सप्लेन कर चुका हूं आपको, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे क्या लिखा है कि people on the top stratum, start stratum का क्या मतलब होता है, स्ट्राटम का मतलब मैंने आपको भी बताया लेयर, मतलब जो सबसे टॉप पे है, ये देखो भाई, ये जो है ना सबसे टॉप पे, ये देखो भाई, ये ना सबसे टॉप पे, ठीक है। तो क्या लिखा है कि जो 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 लेयर सबसे टॉप पे होती है उसके पास मोर पावर होती है, मोर प्रेस्टीज होती है, मोर प्रिविलेजेस होती है, ओके, मतलब ज़्यादा पावर होती है, ज़्यादा शान शौकत होती है, ज़्यादा प्रिविलेजेस होती है, मतलब ज़्यादा उसके पास रिसोर्सेज होते हैं। ओके, तो as compare, comparison with those who place lower, मतलब जो इंसान लोअर लेवल पे है उसके पास वो सारी चीजें नहीं होती जितनी वो अपर वाले के पास होती है। तो ये एक्सप्लेन करने वाली उतनी खास चीज है नहीं, ठीक है। मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ लिखा है कि जो लोग अपर लेयर में होते हैं उनके पास ज्यादा पावर, ज्यादा पैसा, ज्यादा प्रेस्टीज, ज्यादा प्रिविलेज होती है एज कंपेयर टू दोज जो सबसे लोअर रैंक पे है, ठीक है। ये कॉमन चीज है भाई, इसमें कुछ बड़ी बात नहीं है। नेक्स्ट लिखा है इन्होंने कि ये जो social stratification है ना, ये ओमनी प्रेजेंट है। ओमनी प्रेजेंट का मतलब होता है विच इज प्रेजेंट एवरीवेयर, मतलब जो हर जगह पे अवेलेबल है। ऐसा नहीं है कि हमारे इंडिया में ही भाई social stratification है, सोसाइटी में क्लास और कास्ट के बेसिस पे लोग डिवाइडेड, ऐसा नहीं है भाई। अगर आप लोग ग्रीक में देखोगे ना, ग्रीक सोसाइटी में उस टाइम पे वहां पे स्लेवरी और मास्टर वाला कंसेप्ट होता था, मतलब लोग होते थे मास्टर्स, उन्होंने स्लेव रखे होते थे लोगों को, वो उनसे जो मर्जी काम करवाए, ठीक है, खरीद लिया होता था उन्होंने उसको। उसी के बाद अगर हम बात करें थोड़ा आ, मतलब आ, जैसे अमेरिका में गो-, गोरा काला का सीन था, ठीक है, कलर सिस्टम था। तो मतलब ये है कि जो, आ, फैक्टर्स है जिनके ऊपर, आ, डिवाइड किए गए हैं, सोसाइटी डिवाइड है, वो अलग हो सकती है, लेकिन ऐसी कोई सोसाइटी नहीं है जहां जो डिवाइड ना हो। इसीलिए social stratification जो है वो ओमनी प्रेजेंट है, it is present everywhere in different, हम पढ़ेंगे इसको, ठीक है, मतलब डाइवर्स फॉर्म में हो सकती है, डिफरेंट फॉर्म में हो सकती है स्ट्रेटिफिकेशन, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी भी सोसाइटी में ना हो, इट्स ओमनी प्रेजेंट, ठीक है। अब लिखा है कि हर कोई सोसाइटी जो है ना दो से तीन डिफरेंट ग्रुप्स में डिवाइड होती है, सो दैट्स वाई कोई ऐसी सोसाइटी नहीं है जो अनस्ट्रेटिफाइड हो, मतलब जहां पे कोई भी लेयर या डिवीजन ऑफ पीपल्स ना हो। क्लियर है यहां तक? क्लियर है? मैं अगेन एक चीज रिपीट करता हूं, इस सभी के सभी चीजों को एक सिंपल भाषा में अगेन बता देता हूं, एक सिंपल एक लाइन में एक्सप्लेन कर देता हूं कि जब सोसाइटी में लोग जो है वो डिफरेंट हायरार्की, डिफरेंट, आ, लेयर्स में डिवाइडेड हैं on the basis of, on the basis of, um, uh, power, money, caste, class, ठीक है, तो उस चीज को क्या बोला जाता है? social stratification बोला जाता है। और जो लोग सबसे टॉप लेवल पे आते हैं उनके पास ज्यादा पावर होती है, ज्यादा प्रेस्टीज होती है एज कंपेयर टू दोज जो नीचे लोअर, um, लेयर में है, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा कि social stratification जो है वो ओमनी प्रेजेंट है, ऐसी कोई सोसाइटी नहीं है जहां पे, आ, मतलब जो बिल्कुल सेम हो, जहां पे लेयर्स या डिवीजन ऑफ पीपल ना हो, समझ आई, डिवीजन ऑफ सोसाइटी ना हो, सॉरी। ओके, यहां तक कोई डाउट? मुझे उम्मीद है कि आपको कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। तो कंसेप्ट समझ आ गया, अ, social stratification का।
अब नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग, इसी चीज को हम लोग थोड़ा सा और एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है, क्योंकि social stratification आप लोग, मुझे पता है आप लोग पीडीएफ वाले, आप लोग अगर पीडीएफ वाले लोग हो तो मैं भी जिद्दी हूं कि पीडीएफ छुड़ा के रखूंगा। मैं इतनी इजी वे में कंसेप्ट आपके दिमाग में घुसा दूंगा कि आप बोलो कि ना भाई खुद लिखेंगे इसके ऊपर 500 वर्ड का ऐसे, ठीक है। चलिए अब क्या लिखा है, थोड़ा सा और अदर वर्ड्स में हम डिस्क्राइब करते हैं। इसी social stratification की बात कर रहे हैं भाई, हम कुछ अलग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। हम लोगों ने ऊपर से नीचे तक अभी तक जो चीजें पढ़ रही हैं social stratification को ही हम लोग डिस्क्राइब कर रहे हैं, ओके। तो यहाँ पे क्या लिखा, अदर वर्ड में लिखा है कि जो प्रोसेस है किसका, सोशल डिवीजन का। सोशल मतलब सोसाइटी, डिवीजन मतलब बंटवारा। सोसाइटी में जो बंटवारा है उस प्रोसेस को, मतलब अब ये जो बंटवारा है किस बेसिस पे, on the basis of caste, age, gender, occupation, religion, profession, culture, classes, इनको इन्हीं इन इसी बंटवारे को, जो बंटवारे हुए हैं इस बेसिस पे, caste, age, classes, gender, occupation, religion, profession, culture, इसी को बोला जाता है social stratification. क्या बोला जाता है, social stratification. ओके, तो मेंबर जो होते हैं एवरी सोसाइटी के, वो upper and lower layer, strata मतलब, स्ट्राटा मतलब लेयर, लेयर में डिवाइड होते हैं, ठीक है। तो मतलब पूरी सोसाइटी में कुछ लोग टॉप लेवल पे, कुछ लोअर लेवल पे, ऑलरेडी ऊपर बता चुका हूँ, ठीक है। अच्छा, अब हम बात करते हैं, कई बार एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि जो वर्ड है stratification is taken from which word, ठीक है। तो इसका जो आंसर है ना, that is stratum. Strata भी होता है, स्ट्राटम भी होता है, ठीक है। अब क्या है सुनिए, ये जो टर्म है स्ट्रेटिफिकेशन, ये कहां से लिया गया है, ये जियोलॉजिस्ट, ठीक है, टेकन फ्रॉम जियोलॉजिस्ट। एक, एक जियोलॉजिस्ट है, मतलब, जियोलॉजिस्ट का मतलब जियोलॉजिस्ट वो होते हैं, वो साइंटिस्ट होते हैं जो स्टडी करते हैं, स्टडी करते हैं किसकी, स्टडी ऑफ अर्थ, जो अर्थ की स्टडी करते हैं, ठीक है। <clears throat> तो ये जो स्ट्रेटिफिकेशन वर्ड है ना, ये बेसिकली, एक जियोलॉजिस्ट द्वारा लिया गया है, जिन्होंने रेफर करा था क्या, डिफरेंट लेयर्स ऑफ सॉइल या रॉक एज स्टार्टअप, एज स्टार्टअप, ठीक है। तो मतलब इन शॉर्ट आपको सिर्फ एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि बताइए जो वर्ड है, स्ट्रेटिफिकेशन, ये किस वर्ड से लिया गया है। तो अगर आप ऑप्शन में आपको स्टार्टम दिखेगा, बस आपको उसको क्लिक करना है। अब स्टार्टम का क्या मतलब है, इसका मतलब होता है लेयर्स, ठीक है। अब वो लेयर्स यहाँ पे जियोलॉजिस्ट लिखा है तो ऑब्वियसली यहाँ पे रॉक या सॉइल की ही बात करेंगे, ठीक है। तो मतलब स्टार्टम का मतलब लेयर्स, ओके, क्लियर है। तो इसी तरह से उन्होंने लिखा है कि जैसे अर्थ के सरफेस पे डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स होती हैं, उसी तरह से सोसाइटी में जो लोग हैं, सोसाइटी में जो लोग हैं वो अरेंज हैं डिफरेंट स्ट्राटा में, ठीक है, लेयर्स में, जैसे सॉइल और रॉक जो है वो लेयर्स में होती है अर्थ पे। क्लियर है? मैं वही चीजें रिपीट कर रहा हूँ यार, एक्स्ट्रा कुछ नहीं करवा रहा हूँ, बस कोशिश कर रहा हूँ कि एक चीज को 10 बार बोलूंगा तो कहीं ना कहीं तो घुस जाएगी वो। ओके, अगर एक बार बोल के छोड़ दिया होता ना तो शायद वो आप लोगों के माइंड से स्किप हो जाती है। क्लियर है, समझ आई? अब इस वाले पोर्शन में पढ़ाने के बाद इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको फाइंड आउट करा दूंगा, ठीक है। अब लिखा कि all societies place their members in position, already बता चुका हूँ कि जित-, जितनी सोसाइटीज हैं उसमें क्या होता है कि वो अपने मेंबर्स को पोजीशन मतलब अरेंज करते हैं पोजीशन में, जैसे for example higher position, lower position, superior, inferior, ठीक है। जितने भी जो भी उन, उनके अंदर क्वालिटीज होती है, स्किल होती है, या उनके पास जो भी अमाउंट ऑफ मनी जो होता है, वेल्थ जो होती है, उस बेसिस पे, ठीक है। तो इसीलिए there is a vertical arrangement of people in society based on the factors such as function, ठीक है, मतलब जो भी वो काम करते हैं, इकोनॉमी जो उनके पैसे के बेसिस पे, उनके जेंडर पे, कास्ट पे, एज पे, और इस तरह से हायरार्की बनती है, ठीक है। अब हमने क्या पढ़ा, चलिए मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पे इन्होंने बोला कि सोसाइटी में एक वर्टिकल टाइप की हायरार्की बन मतलब होती है, मतलब अपर एंड लोअर, ठीक है, मिडल भी आती है, लोअर भी आती है, ठीक है। अब बात यहाँ पे हम लोग अपर और लोअर की ही ज्यादातर करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि मिडल बेचारा ना लोअर में जाता ना अपर में जाता, बीच में होता है, ठीक है। तो क्या लिखा है कि सोसाइटी में, सोसाइटी जो है अपने मेंबर्स को अरेंज करती है higher and lower, superior and inferior के डिविजन्स में, हायरार्की में, ठीक है, लेयर में, on the basis of power, on the basis of work, मतलब जो भी काम करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल किसी यूनिवर्सिटी का डीन है या वीसी है तो ऑब्वियसली वो हायर रैंक पे होगा। अब उसी यूनिवर्सिटी का अगर पियोन है तो वो किस लेवल पे जाएगा, लोअर रैंक पे जाएगा, ठीक है। तो वर्क के बेसिस पे पता लग गया। अब बात करते हैं देन उसके बाद बोलता है कि वेल्थ के ऊपर, इकोनॉमी के ऊपर। तो जो लोग अपर क्लास है, मतलब बहुत अमीर है, वो ऑब्वियसली अपर क्लास में जाएंगे, जो थोड़े ऐसे ही हैं तो वो नीचे आएंगे, ठीक है। तो इस तरह से कास्ट, जेंडर, एज के बेसिस पे सोसाइटी जो है डिवाइडेड है डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स में, जिसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है social stratification. क्या बोला जाता है? Social stratification. और मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। क्लियर है? चलिए अब आपको Meaning पता लग गया, मैंने घुसा घुसा के घुसा ही दिया होगा, ठीक है, Meaning इसका आपके दिमाग में, तो सॉरी बोल बोल के घुसा ही दिया होगा। बे-, अब बेसिकली बात करते हैं इसके डेफिनेशंस की, ठीक है। देखो आप लोगों को एक चीज़ मैं बताऊं, मैं आप लोगों के साथ जिस तरह से बात करता हूं या जिस तरह से बोलता हूं, मैं कभी भी आप लोगों के साथ एज अ टीचर उस तरह से बिहेव नहीं करता। मैं आप लोगों की तरह बन के आप लोगों को ऐसे मतलब होता है ना, जैसे मतलब, अ, जैसे कि आप लोग मुझे जानते हो, मैं उस तरह से पढ़ाता हूँ आप लोगों को, और मुझे उम्मीद है कि आपको उस तरह से समझ भी आ रहा होगा, ठीक है। अगर मुझे फॉर्मल तरीके से पढ़ाना हो ना तो भाई मैं ऐसे पीडीएफ खोलूँ, अच्छा ठीक है हम आज ये करेंगे, बस वही चीज़ को मार्क करा और कहानी खत्म कर दी। मैं एक रिलेशनशिप बना के पढ़ाता हूँ आप लोगों से, सो that कि आपको लगे ना कि आप लोग वीडियो देख रहे हैं, ऐसे लगे कि बंदा सामने बैठ के पढ़ा रहा है आपको, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं डेफिनेशन की। अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो डा-, अ, प्रॉब्लम्स बच्चों को आ रही है डेफिनेशन को लेके, भाई सबसे पहले बच्चे ये बोलते हैं कि ये जो डेफिनेशंस हैं, ये डेफिनेशन जो बच्चे हैं ना, ये इनके Meaning जानना चाहते हैं, ये जो बोला है इनके Meaning जानना चाहते हैं। ओ भाई मेरे, ये Meaning जो है घुमा फिरा के social stratification के बारे में ही बोला है। अब बात सिर्फ इतनी है कि जैसे मैंने कोई चीज़ बोली, मैंने बोला कि हाँ भाई चल एनिमल फिल्म देखने चलते हैं, तो मेरे किसी ने दोस्त ने बोला यार एनिमल फिल्म देखने चाह रहे हैं हम लोग, है ना। तो ये तो खैर सेंटेंस में चेंज हो गया, कुछ Meaning बनानी इसका। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि यार एनिमल फिल्म जो है ना बहुत तगड़ी है, तो किसी बंदे ने कहा हाँ भाई एनिमल फिल्म में ना एक्शन बड़ा जबरदस्त दिया है, तो बात तो वही है ना, बात एनिमल की ही हो रही है, एक्शन की ही हो रही है, जबरदस्त की हो रही है। मेरे बोलने का तरीका कुछ अलग था, उस बंदे के बोलने का तरीका कुछ अलग था, तो भैया वही तो है डेफिनेशंस। मतलब बात इसमें social stratification की हो रही है, बट हर किसी ने अलग अलग मुंह से बोला हुआ, अलग वर्डिंग से बोला हुआ है। तो आपको एग्जैक्टली इसके वर्ड जानने की जरूरत नहीं है कि इसका Meaning क्या है। भाई सिंपल समझ लो कि उस बंदे ने किस तरह से बोला है, जबकि आपको पता है कि बोला तो social stratification के बारे में ही है। क्लियर हो गया अब? अब अब मुझे ना वो मतलब कुछ लोग ऐसे भी हैं भाई, मुझे तीन तीन वर्ड भेज देते हैं, बताओ इसका क्या मतलब है, ठीक है। वर्ड Meaning, भाई वर्ड Meaning तो आप गूगल कर ही सकते हो, ठीक है, ग्रेजुएट हो आप सब सारे, ओके। तो मैंने इन शॉर्ट बता दिया। अब नेक्स्ट जो दूसरा डाउट आता है बच्चों को इस डेफिनेशंस को लेके, वो ये कि इसको याद कैसे करें। कहते हो ट्रिक बताओ इसको याद, भाई इसको याद करना ही नहीं है। पहली चीज आपको एज it is चीजों को लिख के रखना है। अब लिखना कैसे है, शॉर्ट में लिखना, ठीक है। जैसे ऑगवन निमकफ ने क्या कहा, शॉर्ट में दो तीन लाइन में लिख दिया, छोटा छोटा करके, इस तरह से। अब इसको याद नहीं करना। जब भी आप कोई लेक्चर सुनने बैठ रहे हो, जैसे आपने नया लेक्चर नया क्लास लेना शुरू करा, तो आपने क्या करना, पुरानी चीजों को एक बार देख लेना है, ये ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे, ठीक है, ये कभी भूलेंगे नहीं, ओके। चलिए, अब मेरे जो दो मेन डाउट थे आप लोगों को क्लियर कर दिए। अब हम बढ़ते हैं डेफिनेशन की तरफ। डेफिनेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है यहाँ से, डायरेक्टली ऊपर डेफिनेशन दी, दे, दे दी हुईगी और आपको बोलेंगे कि बताओ ये किस सोशियोलॉजिस्ट ने या किस ऑथर ने इसको ऐसे बोला, ठीक है। चलिए, अब सबसे पहले जो definition that is Ogburn and Nimkoff की बात करेंगे। इन्होंने कहा है कि the process, एक ऐसा प्रोसेस जिसमें इंडिविजुअल या ग्रुप को रैंक किया जाता है। रैंक का मतलब, मतलब फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ इस लेवल पे रैंक किया जाता है, मोर या less enduring hierarchy of status. Enduring होता है, एंड्यूरिंग होता है लॉन्ग लास्टिंग, ठीक है, लॉन्ग लास्टिंग जो हायरार्की होती है स्टेटस की, ठीक है, उसको क्या बोला जाता है, स्ट्रेटिफिकेशन बोला जाता है, ओके। अगेन समझाता हूं कि इसने ऑगवन और निमकफ ने क्या बोला है। निमकफ ने बोला है कि वो प्रोसेस जिसके बेसिस पे इंडिविजुअल या ग्रुप्स को रैंक किया जाता है ज्यादा या कम में, ठीक है, तो उस on the basis of status, ठीक है। ऑन हायरार्की क्या होता है, हायरार्की होता है आ, ये इसे ये है ना, इस ये ऊपर से नीचे जो सिस्टम होता है इसी को बोला जाता है हायरार्की, ठीक है। अब ये स्टेटस के हायरार्की में जो लोगों को आ, मतलब डिवाइड किया जाता है ओके, उस प्रोसेस को क्या बोला जाता है? उस प्रोसेस को बोला जाता है स्ट्रेटिफिकेशन। ये किसने कहा है? ये ऑगवन और निमकफ ने कहा है। इसमें कोई डाउट मुझे नहीं लगता कि कोई डाउट हो, ठीक है। अब नेक्स्ट जो डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन दी है रेमंड एंड मुरे ने। तो इसमें इन्होंने कहा है कि सोशल, ये क्या बोलते हैं, social stratification जो है ना, it's a horizontal division of society into lower, higher and lower social unit, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल इस वाली लाइन, ऐसी जो लाइंस होती है ना, इनको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल, ठीक है। तो जहां पे भी जिस भी डेफिनेशन में आपको हॉरिजॉन्टल डिवीजन ऑफ सोसाइटी मिले तो समझ लेना बात किसकी हो रही है, रेमंड मुरे की हो रही है। ये की पॉइंट आप समझ लेना, ठीक है। तो कहा है कि social stratification जो है वो क्या है, एक हॉरिजॉन्टल डिवीजन ऑफ सोसाइटी है higher and lower social units के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट जो डेफिनेशन है वो दी गई है मेलविन एंड टुमिन द्वारा। इसमें इन्होंने क्या कहा है कि social stratification उस अरेंजमेंट ऑफ सोशल ग्रुप को बोला जाता है या सोसाइटी को बोला जाता है जिसमें सोसाइटी को हायरार्की के बेसिस पे अनइक्वल तरीके से, मतलब अनइक्वली, अनइक्वल तरीके से जो हायरार्की में उनको जगह दी जाती है, पोजीशन दी जाती है, मतलब टॉप पोजीशन, लोअर पोजीशन, ठीक है, on the basis of power, property, social evaluation and psychic gratification. Psycho होता है मानसिक, ठीक है, ये साइकोलॉजी वर्ड से बना ये ग्रेटिफिकेशन होता है, uh, क्या बोलते हैं इसको, ग्रेटिफिकेशन का मतलब होता है संतुष्ट, ठीक है, जो मानसिक संतुष्टि जो होती है इंसान की, मतलब इन चीजों के बेसिस पे, कौन कौन सी चीजों के बेसिस पे, power, property, social relation and psychic gratification के बेसिस पे जिस सोसाइटी में लोगों को डिवाइड किया जाता है उसको बोला जाता है social stratification, ठीक है। क्लियर है? मतलब हम जो भी डेफिनेशंस पढ़ रहे हैं भाई, बात social stratification की ही हो रही है, ज्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बस वही है ना, हर किसी ने अलग-अलग तरीके से कहा है, अब कैसे कहा है वो भी मैं लास्ट में बताऊंगा, टेंशन मत लो। अब ये नेक्स्ट जो है that is लुडवर्क। लुडवर्क ने बोला है कि स्ट्रेटिफाइड सोसाइटी जो है वो किस चीज से मार्क की, की जाती है, इनइक्वालिटी के बेसिस में। मतलब जो स्ट्रेटिफाइड सोसाइटी है, मतलब ऐसी सोसाइटी जो डिवाइडेड है, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट पीपल्स के लेयर बने हैं, वो हमें कैसे पता लगता है, जब हम लोग डिफरेंशिएशन देखते हैं लोगों के बीच में, ठीक है, okay, by being lower and higher, मतलब जब हम लोगों के बीच में एक लोअर रैंक, हायर रैंक, इस तरह की uh, मतलब इनइक्वालिटी को देखते हैं, उस इस इनइक्वालिटी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, social stratification, ठीक है।
ये लुडवर्ग ने बोला है। देन उसके बाद बात करी गई है कि विलियम ने क्या बोला। विलियम ने बोला कि social stratification क्या है, is the ranking of individual, individual की ranking on a scale of superior superiority, equality, ठीक है, according to common accepted basis of evaluation, ठीक है। मतलब कहने का ये कि विलियम के अकॉर्डिंगली social stratification वो उस रैंकिंग को बोला जाता है, इंसान की उस रैंकिंग को बोला जाता है जो सोसाइटी में आ, मतलब किसी पर्टिकुलर इवेल्युएशन के बेसिस पे दी जाती है, ठीक है। अब वो रैंकिंग आपको पता ही है, सुपीरियर और इंफीरियर के बेसिस, इंफीरियर लेवल पे होती है। ओके, तो ये थे वो सारे definitions regarding your social stratification और मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा, ठीक है। अब इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या होती है बच्चों को, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है वो ये, they want to know the meaning, मतलब इन्होंने क्या बोला है वो जानना चाहते हैं कि इस बंदे ने अगर बोला है एग्जैक्टली इसका मीनिंग, ठीक है भाई। वही चीज मैंने आपको जो बताई कि बात यहाँ पे सभी लोग social stratification की ही कर रहे हैं, बट हर किसी ने अपने अपने वर्ड में इसको social stratification को बोला है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल कि एनिमल मूवी जो है वो बहुत खतरनाक ही है, वहीं पे किसी ने बोला एनिमल मूवी में जो एक्शन है वो बड़ा जबरदस्त है, वहीं किसी ने बोला हाँ भाई वहां पे रणबीर कपूर ने जो एक्शन करा है एनिमल मूवी में बड़ा खतरनाक करा है। मतलब तीन तरह की बातें मैंने करी और तीनों तरह की जो वर्डिंग थी वो अलग-अलग थी, और यही इसी तरह से चीजें जो है वो डेफिनेशन में होती है। बात social stratification की ही की जा रही है, लेकिन हर बंदा अपने अपने तरीके से बोल रहा है। एसेंस वही है, मीनिंग वही है। अगर आपको social stratification का मतलब पता है तो आप सब कुछ जानते हैं। ओके, बाकी इन लोगों ने जो भी बोला है वो आपको एज इट इज जानना है, एज इट इज आपको रट्टा मारना है, ठीक है। समझ आ गई? क्योंकि इन लोगों ने social stratification के बारे में जाना है, उसका मीनिंग आपको पता है। अब इन्होंने अपनी वर्ड में कैसे एक्सप्लेन करा है बस आपको ये याद रखना है। समझ आ गई? मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अच्छा, मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ कि वो की पॉइंट्स जो आपको याद रखने हैं इन आ, मतलब डेफिनेशन में इन लोगों के, जिसको आप देख के आपको पता लग जाए कि ये बात किसने बोली है। देखो सबसे पहले तो अगर हम उगवर्न और निमकोफ की बात करें, इस बंदे का अगर कहीं नाम हुआ तो अगर ऊपर ये आ, मतलब डेफिनेशन में आपको दिया होगा enduring less, more और लेस एंड्यूरिंग ऑफ स्टेटस, अगर ये आपको लाइन कहीं पे दिखी, ठीक है, तो वहां पे समझ लेना बात ये इसका जो ये बात जो है किसने बोली है, ऑगवन एंड निमकफ ने बोली है। अब आप लोगों के लिए मैं वो जो शॉर्ट मेथड खुद यूज करता था ना अपने टाइम पे, वो चीजें आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, मुझे उम्मीद है आपकी आपको समझ आएगा, मजा आएगा इस तरह से। देखो ये लाइन मोर और less enduring hierarchy of status, आपको कहीं पे भी लाइन दिखेगी ना तो आप आंखें बंद करके ऑगवन एंड निमकोफ को लगा देना, ठीक है। वहीं पे जो रेमंड और मुरी ने कहा, जहां पे भी आपको horizontal division of society, sorry एक सेकेंड, हॉरिजॉन्टल डिवीजन ऑफ सोसाइटी, जहां पे भी ये आपको लाइन दिखेगी ना तो आप रेमंड एंड मोरे को टिक कर देना, क्योंकि ये बात इन्होंने बोली है, ठीक है। ये वो की पॉइंट है जो आ, इन लोगों ने बोले हैं, और अगर आपको इन की वो की पॉइंट्स का पता है, आपने इनको देखा बार बार, तो आपको पता लग जाए किस बंदे ने बोला है। तो पूरी डेफिनेशन ऑब्वियसली किसी के माइंड में नहीं रहती, हमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को रखना है सो that कि वो पॉइंट जब हमें मिले हम इजीली इन लोगों के डेफिनेशन को टिक कर सकें, ठीक है। पहला मोर और less enduring hierarchy of status, दूसरा हॉरिजॉन्टल डिवीजन ऑफ सोसाइटी, और तीसरा मेलविन और टुमिन ने क्या बोला है, सुने, इन्होंने कहा है, ये आप लोगों का आएगा अनइक्वल, ठीक है, unequal with regard to power, property and cycle gratification, ठीक है। जहां आपको ये लाइन दिखेगी, ठीक है, वहीं पे आप लोगों को पता लग जाएगा मेलविन और टुमिन की बात की जा रही है। उसके बाद ये लुडवर्ग ने क्या बोला है, लुडवर्ग ने बोला है इनइक्वालिटी बाय इनडिफरेंसेस, ठीक है, इनडिफरेंसेस सिर्फ इतना ही, inequality by differences, okay. Then उसके बाद विलियम का जो आपको याद रखना है वो ये कि ये सुपीरियरिटी, इक्वालिटी, ठीक है, according accepted basis of evaluation, ये दो चीजें आपको याद रखनी है। जहां पे भी आपको ये लाइन दिखे बस आंखें बंद करके आप उनको टिक कर देना, ओके। तो ये मैं पुराने टाइम पे जब मैं खुद पढ़ता था तो तब हम मेन मेन चीजें इसकी उठा लेते थे, क्योंकि खैर हमारा तो पेपर वो डिस्क्रिप्टिव टाइप का होता था, आप लोगों का ऑब्जेक्टिव है, तो इन चीज़ों पे फोकस करना, आपको ये डेफिनेशंस कभी नहीं भूलेंगे, क्लियर है। बाकी ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिर हम बात करेंगे इसके फीचर्स प्लस इसके हम लोग बात करेंगे what एलिमेंट्स की, ठीक है। तो अब हम कोशिश करेंगे फटाफट जल्दी से जल्दी ख़त्म करें और सो that कि आपका अच्छे से, क्योंकि हमें जल्दी ख़त्म करना है और रिवीजन करनी है। देखो हमारा मेन फोकस है आपका पूरा सिलेबस जो है वो कंप्लीट करना, पूरा सिलेबस कवर करना और उस सिलेबस को कम से कम तीन से चार बार रिवाइज करना। अगर हम नहीं करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। हमारा पूरा सिलेक्शन का जो काम है वो सिलेबस को, पूरे सिलेबस को तीन से बा-, तीन से चार बार रिवाइज करने पे टिका हुआ है। अगर हमने तीन से चार बार रिवाइज नहीं करा सिलेबस को तो दिक्कत होगी, ठीक है। और सिलेक्शन जो है ना वो रिवीजन पे टिकी हुई है, इसीलिए अब मैं अपने जोर से दम लगा के चीज़ों को ख़त्म करूंगा और मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी मेरा साथ दोगे। और अगर आपको कोई डाउट आता है तो शाम सात से लेकर आठ बजे के बीच में आप मुझे कभी भी मैसेज कॉल करो, मैं हेल्प करूंगा। Okay, all the best, thank you so much, take care, bye bye.